कॉंपिटिटिव एक्जैंस में सारा खेल टाइम का होता है और स्क्वेर रूट निकालने में नौमली बहुत टाइम लगता है इसलिए आज हम सीखेंगे स्क्वेर रूट निकालने का एक शॉटकट मेथड और यहां तक की डेसिमल स्क्वेर रूट भी जिसमें कि अगर decimal number का भी square root निकालना है तो उसका भी shortcut method method एक ही होता है बस उसमें थोड़ी सी चीज़ें हैं जो आपको याद रखती हैं जैसे कि 1 से लेके 14 या 15 तक का square बस इतना सा कर आपको याद रहेगा तो 2 steps में आप within 5 seconds square root किसी भी number का निकाल सकते हैं so let's get started welcome to the trick of square roots देखिए इसमें सिर्फ तीन steps आपको याद रखने एक तो 1 से लेके 13 या 14 तक के squares पहला step और second step आपको जो last two digits है उनकी units digits से मतलब है यानि अगर हम इसको देखें इसकी सिर्फ units digit के बारे में हमें bother करना है और third step है आपका ये जो 18 यानि जो बचीवे digits है उनकी value देखिए फिससे मैं बता रहे हो 3 steps एक आपको ये याद रखना है कि 1 से लेके 13 या 14 तक के squares second step है आपको 49 यानि last की 2 digits की सिर्फ unit digits से मतलब है आप last की 2 digits लीजे और उसमें से भी उसकी units digit लीजे और third step है आपका ये 18 यानि जो बचीवे digits है उनकी value let's get started अगर ये 49 है इसका मतलब ये किस किसका square में आ सकता था 3 और 7 क्यूंकि units digit 3 की 9 होती है 3 square की और 7 square की भी 9 है इसका मतलब ये दोनों में से कोई एक number होगा या 3 या 7 दोनों में से कोई एक है अब ये देखना है कि 3 है या 7 है उसके लिए आप देखिए 18 को 18 किसका square है यहाँ देखिए 4 square is 16 5 square is 25 यानि 4 का square के आसपास है 5 square क्यूंकि उससे बड़ा हो जाता है हम नहीं ले सकते इसका मतलब मुझे यहाँ पहले तो 4 लेना है 4 का just next number है मेरा 5 उससे multiply करना और ये मिला मुझे 20 जब मुझे 20 मिलता है तो मुझे 18 और 20 को compare करना है कौन सा बड़ा है अगर 18 बड़ा होता तो मैंने 7 लिया होता अगर 18 छोटा है तो मैंने छोटा number लिया होता देखिए अगर 18 क्यूंकि 20 से छोटा है 18 is less than 20 तब हम ये छोटे number को select करेंगे और यहाँ किस का square था ये 4 का यानि 4 और 3 इस तरह 43 का square आपका आता है 18,49 आप calculate करके जरूर check करिएगा देखिए second example से हम और एक बार समझते है हमको दो पार्च में question को divide करना है पहली ये कि जो last two digits है उनकी भी units digit को देखना है जैसे कि इसको और ये पूरी value को देखना है अब अगर हम 41 देखें तो 1 के square में आता है और 9 के square में आता है units digit 1 1 का square 1 है 9 का square 81 तो देखें यहाँ पर आपकी दो possibilities हैं या तो वो 1 होगा या वो 9 होगा अब आतें 50 50 देखें 7 square के पास है 8 square उससे बढ़ा हो जाता है इसलिए हम नहीं ले सकते तो 7 square की जगा हमने यहाँ लिख दिया 7 7 को multiply करेंगे just उसके next number यानि 8 से आपका answer आया 56 अब आपको यह देखना है कि 56 और 50 को compare करना है क्योंकि 50 56 से कम है इसलिए आप यह छोटे number को चुलेंगे अगर यह number यहाँ का 58 होता तब आप 56 है क्योंकि बड़ा होता तब आप इसे 9 को चुलतें तो आप देखिए आपका क्या मिला आपको 7 एक डिजिट मिली और दूसरी मिली 1 यानि इस तरीके से अगर हम देखें 43 square is 1849 and 71 square is 5041 यह देखिए within 5 seconds आप अगर यह table आपको याद है तो आप within 5 seconds थोड़ी सी भी practice करेंगे तो 5 seconds से कम में आप यह इसका square निकाल सकते है square root निकाल सकते है और थोड़ी से example से अगर हम देखेंगे तो हमें यह concept बहुत ही clear हो जाएगा और आपकी speed भी बहुत जल्दी बढ़ जाएगी चलिए मेरे साथ साथ करिएगा आगे के examples चलिए यह तो examples आप मेरे साथ साथ करिए देखें कौन पहले करता है 73 and 96 दो parts में divide कर दिया 9 और 6 इसकी मुझे देखनी है units digit 6 6 आती है 4 के square में और 6 के square में यानि यह दो digits के बदले में मुझे या तो 4 मिलेगा या मेरा answer 6 होगा 4 या 6 अब आते हैं first part यानि 73 73 देखें कहां आ रहा है 8 square और 9 square के बीच में लेकिन मुझे छोटा number लेना है यानि 8 लेना है मैंने यहां लिखा 8 8 के आगे का number है 9 उससे multiply करके मुझे मिला 72 अब आप देखें 73 72 से बड़ा है या छोटा क्योंकि बड़ा है तो हम बड़ा number चूज करेंगे मेरा answer आया 8 और यह 6 देखें क्यों मैंने 8 8 का मेरे को पता ही है क्योंकि 8 square is 64 9 square 81 है तो हम 9 square नहीं ले सकते थे 8 into 9 8 के just next number से multiply करना that's 9 8 into 9 is 72 और 72 छोटा है 73 से यानि यह number बड़ा है तब हम बड़ा number लेंगे इस number के उपर depend करेगा अगर यह value बड़ी है तो हम बड़ा number लेंगे यह value छोटी है तो छोटा आप देखें 86 square आपका आता है 7 3 9 6 उसी तरह अब हम यह example लेंगे इसमें देखें 69 9 आपको 3 के square में मिल रहा है और 7 के square में मिल रहा है तो सबसे पहले आपको 3 और 7 लिख देना है यह दो digits के बड़ले या ये या ये होगी आप देखें 127 आप आया है 3 digit number 127 आपका देखें कहां रहा है 11 square और 12 square के बीच पे लेकिन हमें छोटा लेना यानि 11 लेंगे अब आप हमने जब 11 लिखा 11 को multiply करना है 12 से इंटू 12 आप देखें 12 टेंज आ 120 120 प्लस 12 इस 132 आप मुझे compare करना है 127 और 132 127 क्योंकि छोटा है इसलिए मुझे छोटा number यानि 3 लेना है आप मेरा final answer है 113 अगर आप 113 का square देखेंगे तो आपको मिलेगा 12769 आप बताईएगा जरूर कि किस-किस ने मुझे से पहले कर लिया कमेंट जरूर करिएगा अब एक example में और दिखाते हूं आपको जिसको आपको अपने practice में करना है और उसका answer में आपको जरूर देने वाले हूं इस वीडियो के end में और उससे पहले हम देखेंगे कि कैसे decimal numbers का square root निकाला जाता है चलिए देखते हैं आपका practice question है 17424 का square root निकालना वीडियो के end में आपको इसका answer जरूर दिल जाएगा लेकिन आप अपने आप करके देखेगा जरूर आप आते हम decimal numbers के square roots पे इसमें भी कोई बहुत बड़ा trick नहीं लगाना है same trick है बस first step पदल जाएगा देखे 23.04 यानि 23.04 सबसे पहले हम इसका point remove करेंगे कैसे कर सकते हैं 23.04 दिवाइड बाइ 100 100 इसले क्योंकि यहां 2 decimals है आप अकर इसको multiply by 100 करते हैं तो आपको इस same number को divide by 100 करेंगे और अब हम इसका square root निकालेंगे बस बिल्कुल उसी तरह जैसे हमने पहले निकाला 2304 यह देखिए पहले इसके हम दो digits को last two digits को अलग कर देंगे 4 किसके units digit में आता है 4 आता है 2 के में और 8 के में तो मुझे यह इन दोनों में से कोई 1 को चुनना होगा 2 या 8 वो किसके उपर depend करता है इस value के उपर यानि 23 23 अब 23 वेखिए कहां तक आपको मिल रहा है 4 square और 5 square के बीच में लेकिन मुझे हमेशा छोटा number लेना है यानि मैंने को 4 लेना है 4 को multiply करना है उसके next number से 5 से आपको मिला answer 20 आप आपको compare करना है इसे और इस value को क्योंकि ये बड़ी value है इसलिए आप बड़ा number चुनते है अगर देखें ये 23 is greater than 20 इसलिए आपने 8 चुना अगर यहां 18 होता क्योंकि वो 20 से less होता तब आपको 2 चुनना था तो आपका answer आया 4 और 8 यानि 48 का square आपको मिल गया 2304 लेकिन आपको चाहिए किसका था 2304 divided by 100 और जैसा कि आप सब जानते हैं कि square root of 100 is 10 कैसे निकालते हैं जितने zeros हैं हर एक का pair बना लिजे और pair के बदले एक single zero लिखे जैसे माल लिजे अगर ये होता 10,000 तो इसमें आप क्या करते हैं ये pair बना लिजे और हर pair के बदले एक single zero लिखे 1 को as it is यानि 100 square is 10,000 तो under root जब हमने 100 का लिया तो आपको 10 मिला इसका मतलब अगर हम तेखें 23.04 का under root आएगा 48 divided by 10 यानि 4.8 आपका final answer आया 4.8 चलिए और examples करते हैं उससे आपको ये concept बहुत ही clear होगा और फिर मैं कह रहे हो आप मेरे 7 साथ करिएगा अब मेरे इस example में आप देखिए कि decimal point के बाद 4 digits हैं पहले वाले में 2 थी इसका मतलब अगर हमें इसका decimal remove करना है तो 2601 divided by 40 लगाने पड़ेंगे आपको 10,000 हमें इसका निकालना है square root आप देखिए ये number same है 0.2601 और ये number बिल्कुल same है आपने 4 से multiply किया यानि 10,000 से multiply किया तो 10,000 से आपको divide करना पड़ेंगे अब हमारा number आता है 2601 हम सबसे पहले दिखेंगे 2601 same method 1 किस किस के end में आता है 1 और 9 पहले हमको इन दोनों में से चुनना है अब आते 26 26 आएगा 5 के square के पास ये बड़ा हो जाता है इसलिए इसे reject करेंगे आप आएगा 5 26 के बदले आया 5 into 6 5 into 6 आपका मिलता है 30 और क्यूंकि 30 बड़ा है 26 से तो हम इस छोटे नंबर को चुनेगे 26 less than 30 तो आपको जो चुनना है वो भी छोटा नंबर है यानि 51 देखें इसके बदले आया था 5 और यहाँ छोटा नंबर है 51 अब आपका 51 डिवाइड बाइ 100 100 क्यूं आया यह देखें क्यूंकि इसमे से 10,000 में से आप अगर पेर बनाएंगे तो आपको पेर के बदले मिलेगा एक एक सिंगल जीरो यानि 100 10,000 का स्क्वेर रूट होता है 100 तो आपका फाइनल आंसर आया 51 डिवाइड बाइ 100 यानि 0.51 इसका स्क्वेर रूट 0.2601 का स्क्वेर रूट है 0.51 आपने अब तक कर लिया होगा इसलिए मुझे पका पता है कि आपका आंसर भी निकल लिया जल्दी जल्दी निकालते हैं बिना एक्स्प्लेनेशन के फटा फट निकालते हैं इसका यह आएगी एक ही डिजे 5 क्योंकि 5 ही आ सकता है 156 156 यानि 12 स्वेर आप करते हैं 12 इंटू 13 12 इंटू 13 यानि करके देख लेते हैं चलिए 12 इंटू 13 6 2 3 1 156 अब क्यूंकि 156 और ये सेम है इसका मतलब 1 2 5 1 2 5 आपका अंसर नहीं है क्योंकि डिवाइट बाइ 10 करना बाकी है इस 12.5 देखे कितनी जल्दी निकलता है अभी तो मुझे एक्स्प्लेनेशन में टाइम लग रहा है जब आप करेंगे तो आप फट आप मेरे से भी फास्ट कर सकेंगे 25 सिर्फ यहा आता एक्सेप्ट फॉर 5 स्क्वेर तो यहां 5 156 आपने देख लिया 12 इंटू 13 डिरेक्टली आपको 156 मिल रहा है इसलिए आपको 12 लिखना है यहां 5 125 और यह क्योंकि 100 से आपने मल्टिप्लाई किया था इसलिए आप इसको 100 से डिवाइड करेंगे और स्क्वेर रूट नि आपको सिर्फ आंसर बताने वाले हूं यू आप 10 सेकंद्स अफ ताइम विक्तियों 10 सेकंद्स में आप जब तक करिए तब तक मैं पहले आपको आंसर लिखके दिखा रहे हूं पहले आपको प्राक्टिस कोईश्यन का आंसर ओके, I hope you would have done इसका आंसर है 1.43 ये है 0.164 इसमें भी कुछ नहीं करना था simple वही method, देखें मैं अभी आपको explanation दिखा दो 20449 divided by 10,000 क्यूंकि 4 बार हमने decimal place को move किया है 4 बार नीचे हमने 10,000 से divide किया 49, 49 के बदले हमें 2 digits में से कोई एक चुनी है 3 या 7 ये दिखें और 204 अगर आगे जाएंगे तो आपको दिखेगा कि ये 14 square के पास है 14 square is 196 14 into 15 आपको मिलेगा 210 क्यूंकि 210 बड़ा है यानि ये छोटा है तब आपको छोटा नंबर चुनना है इससे आपको मिला 143 divided by 100 इसका answer है 1.43 ये आपका answer है similarly ये वाला आप खुद करेंगे और जो practice question दिया था उसका answer है 132 आज के session में हमने देखा कि square वो कितनी जल्दी निकाला जा सकता है exam में It's very useful and competitive exams और सिर्फ school के exam में भी आप इसको निकाल सकते हैं check करने के लिए आपको steps तो लिख रही होते है स्कूल के exams में लेकिन check करने के लिए ये method बहुत ही अच्छा है ये definitely सही है कि इस method के कुछ exceptions हैं लेकिन फिर भी अगर आप देखें तो 99% cases में ये बाला method आपका बिलकुल सही आता है आगे आने वाले episodes में और भी बहुत सारे tricks सीखेंगे so stay tuned to Idea Infini Hope you are liking all our videos so send in your suggestions and queries in the comment box share the videos with your friends and press the bell icon for the latest information on all the videos of maths and English and don't forget to subscribe the channel Idea Infini